डॉक्टर राजीव आहूजा, मैं आपके पास एक बार अब आना चाहती हूँ। कई सारी थ्योरीज थी, ठीक है, उनसे हमारा संपर्क इस वक्त नहीं हो रहा है, तो डॉक्टर मनीष लुम्बा के पास चलते हैं। डॉक्टर मनीष लुम्बा, कई सारी थ्योरीज भी, मेडिकल थ्योरीज आ रही हैं जिन पर हम चाहेंगे कि आप सभी एक बार चर्चा करें। एक थ्योरी, इन तीन स्पेसिफिक इश्यूज है जो मैं रेज करना चाहती हूँ। सबसे पहले ये कि बताया जा रहा है कि जो स्ट्रेन हिंदुस्तान में आया है वो लेस वायरुलेंट यानी कम खतरनाक है, क्या इस पर कोई स्पेसिफिक रिसर्च है? दूसरा ये कि जिन्हें बीसीजी का टीका लगा है उन्हें कम खतरा है, क्या इस पर कोई स्पेसिफिक रिसर्च है? और तीसरी यही बात जो बार बार कही जा रही है कि इसके स्प्रेड को लेकर कि कितने दूर तक संक्रमण का खतरा हो सकता है। हिंदुस्तानियों की इम्यूनिटी की भी चर्चा हो रही है कि क्या उनका इम्यूनिटी सिस्टम ज्यादा बेहतर है बाकी मुल्कों से। क्या इन तीनों इश्यूज पर आपको लगता है कोई स्पेसिफिक और कंक्लूसिव रिसर्च है?
देखिए, मैं कल भी वही डिटेल में देख रहा था कि ऐसा कोई रिसर्च नहीं है कि कितनी देर इसकी इम्यूनिटी चलेगी, because क्या इसमें न्यू वायरस है, उसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा कि ये स्टडीज विद डॉक्यूमेंटेड डिटेल बाहर निकले कि क्या होता है ये वायरस की कितनी देर अगर आपको हो जाए तो कितनी देर इसकी इम्यूनिटी रहेगी। सो ऐसा अभी कुछ नहीं आया है। सो रिगार्डिंग कि ये बीसीजी के कारण उसको ये सब न्यूज़ में आता है या वैसे आता है। अभी कल भी डॉक्टर फाउची एंड जो इन्फेक्शियस डिजीजेस के सबसे बड़े हेड हैं इधर, उन्होंने भी यही बात करा कि ये क्लोरोक्विन से या ये बीसीजी से सारी स्टडीज एंटीडोटल हैं, अभी इसके ज़्यादा स्टडीज नहीं हुई। सो क्या जो पेशेंट को कोरोना वायरस हो जाएगा उसको सेफ्टी होगी आगे, ये भी अभी डिटेल में पता नहीं है, क्योंकि अभी उतना लॉन्ग टर्म स्टडी कुछ नहीं हुआ है।
जी
सो ये बेस्ट ऑप्शन यही है कि अभी अपन सारे अगर सेफ्टी और डिस्टेंसिंग मेंटेन रहें, लॉकडाउन फॉलो करें, that is the best approach at this time.
Ji.
Even ये भी बोलना शुरू कर दिया था कि एंजियोटेंसिन जो ड्रग्स लेते हैं उनको फायदा होगा, बट उसके लिए भी अभी कोई डिटेल्ड स्टडीज कुछ नहीं अभी आई है।
डॉक्टर पूजा चोपड़ा, कोई स्पेसिफिक रिसर्च इन तीनों में से जो बातें थ्योरी सामने आई है उन पर आपकी टिप्पणी, और कोई ऐसी स्पेसिफिक फाइंडिंग जो आप कनाडा के मद्देनजर बता सके जो महत्वपूर्ण हो सकता है बाकी देशों के लिए?
जैसे डॉक्टर लूम्बा कह रहे हैं, ये वायरस अभी इतनी न्यू है कि कोई भी रिसर्च नहीं है, स्टडीज अभी नहीं है, तो एवरीबॉडी is the same. जो या कनाडा में है या इंडिया में है या यूके में है या ऑस्ट्रेलिया में है, उनका रिस्क इक्वली है बीमारी होने की। ये वायरस से कोई प्रोटेक्शन नहीं है जो आपका बैकग्राउंड या बीसीजी इंजेक्शन होके। There is absolutely no evidence right now ये मामले में, क्योंकि ये अभी स्टडी नहीं हुई, बहुत नमी वायरस है। जो रिसर्च है वो बहुत कम है और वो वुहान चाइना से है, और ये हम अभी एक्सट्रापोलेट नहीं कर सकते सब पॉपुलेशंस में। तो मैं अभी कह सकती हूँ कि जो कनाडा में हो रहा है, वो इंडिया में हो रहा है, वो ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है, सब सेम है, इन्फेक्टिविटी इक्वल है, कोई भी नहीं अभी प्रोटेक्टेड। और जो आप कर सकते हैं प्रोटेक्शन के लिए, जब जैसे सब कह रहे हैं ये सोशल डिस्टेंसिंग करें, ये क्वारंटीन करो, जैसे आप कर रहे हो न्यूज़ से सबको बता रहे हैं, ये आपको प्रोटेक्शन नहीं हो रही, बेस्ट प्रोटेक्शन है आप घर रहो, आप स्प्रेड मत करो और किसी के पास मत जाओ, क्योंकि आपको पता नहीं अगर वो एसिम्टोमेटिक है उनके पास अभी वायरस भी हो सकती है। तो your best protection is to stay inside, stay away from crowded environments.
Doctor Ravi Malik, ये जो तीन थ्योरीज का जिक्र मैंने किया उस पर आपकी बात, और साथ ही अगर पूरी बड़ी तस्वीर और जो अब एक सप्ताह बीत जाने के बाद लॉकडाउन के हिंदुस्तान के लिए आगे का रास्ता, डॉक्टर मलिक।
मैं अंजना जी इस पे आने से पहले बस एक सेकंड मैं आपका और आपकी चैनल का शुक्रिया करूंगा जो आपने फुटेज दिखाई है और ये जो निंदनीय हरकत लोगों ने की है डॉक्टर पे थूकने की और उसकी, हम सारी doctor community are very thankful to you and your channel. ये बहुत इंपॉर्टेंट था हम लोगों के लिए। सुबह से हम लोग परेशान थे कि इस तरह की हरकतें नहीं होनी चाहिए और इनकी निंदा होनी चाहिए और इनके खिलाफ FIR होनी चाहिए और हो भी गई है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब मैं जहां तक कि ये सारे इंटरनेशनल स्पेशलिस्ट की बात सुनने के बाद जो मैंने एक छोटा सा निष्कर्ष निकाला वो ये निकाला है कि हमारे पास केवल एक रास्ता है और इनके पास भी एक ही रास्ता है, वो है केवल लॉकडाउन का। वायरस के बारे में अभी तक रिसर्च हो रही है, मैं आपको बताऊं कई सारी रिसर्चेस हो गई हैं, क्लोरोक्विन भी बीच में आई है, प्लाज्मा थेरेपी भी आई है, उसके बाद BCG vaccine की बात भी आई है, एंटीवायरल्स पे भी रिसर्च चल रही है, लेकिन अभी तक पुख्ता कोई ऐसी मेडिसिन नहीं आ पाई जिसके क्लिनिकल ट्रायल्स हो गए या वैक्सीन ऐसी नहीं आ पाई है जिसे कि हम ठोक के कहें कि ये बिल्कुल ठीक है और इसको हम दे सकते हैं, जबकि क्लिनिकल ट्रायल्स चल रहे हैं और बड़ी जल्दी जो है इसके अंदर ब्रेक थ्रू आ जाएगा।